बक्त जनों माताओं भेनों सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचरधर्मिद्र शास्त्री सबसे पहले आपको और आपके पूरे परिवार को बसंत पंचमी बसंत उत्सव की बहुत बहुत शुपकाम नएं और बढ़ाईया माता सरस्वती का भरपूर आशिरवाद आपके जीवन पर सदेव बना रहे आप सभी सुखी रहें, स्वस्त रहें, व्यस्त रहें और मस्त रहें आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि वसंत पंचिमी के दिन आपको कौन-कौन से ऐसे कारी करना चाहिए, जिससे पूरे साल आपके घर परिवार में सुक्षांती समरद्धी बनी रहे। माग माहा के शुक्लपक्ष की पंचिमी तिथी को वसंत पंचिमी का महा पर्व मनाय जाता है। इस दिन माता सरस्वती का प्रागट्य उत्सव मनाय जाता है। विद्य एवं बुद्धी की अधिष्ठात्री मातासरस्वती का प्रागट्य माग महा के शुकलपक्ष की पंचमी तिथी को हुआ है इसलिए इस दिन को मातासरस्वती के अउतरण दिवस के रूप में मनाय जाता है साथ ही माग माहा के शुकलपक्ष की प्रतिपदा से ले करके नौमी तक गुप्त नवरात्री रहती है और इसी के मध्य पंचमी तिथी को बसंत पंचमी का महा परो बनाये जाता है और इस दिन को सबसे विशीस दिवस माना जाता है क्योंकि यह दिन एक ऐसा दिन है जिस दिन बिना पंचांग देखे बिना मोर्त देखे आप कोई भी शुब या मांगलिक कारिक्रम संपन्न कर सकते हैं जैसे आपको नए घर का भूमी पूजन करना है या फिर नया वहन खरिदना है या फिर नए घर में प्रवेश करना है या फिर नए कारियाले में आपको शुबारंब करना है या नए प्रतिष्ठान का शुबारंब करना है नया पदभार ग्रहन करना है या फिर आपके जीवन के लिए कोई भी शुब या मैंगलिक कारिक्रम आपको करना है तो आप बिना पंचांग देखे बिना मुर्त देखे कोई भी नया एवं शुब कार्य शुबारंब कर सकते है तो इस शुब योग में अभूज मूर्त में आप कोई भी कारी करते हैं तो उसका अनंत गुनाप पुन्यफल आपको प्राप्त होगा लेकिन सभी विध्यार्ती वर्ग इस जिन माता सरस्वती का पुजन अवश्य करें तो निश्चित तोर से माता सरस्वती की भरपूर क्रपा अवश्य ही प्राप्त होगी क्योंकि माता महालक्षमी की कृपा प्राप्त करने के लिए आपको सरस्वती की कृपा अवश्य ही प्राप्त करना चाहिए जब हमारे अंदर अच्छी बुद्धी का विकास होगा हमारी बुद्धी तीवर रहेगी और हम मेधावान रहेगे तो निश्चित तोर से हमें लक्ष्मी की प्राप्ती होगी और जब लक्ष्मी की प्राप्ती होगी तो उसका सद्विप्योग करने के लिए सद्वार्ग हमें मता सरस्वती जी ही दिखाएगी इसलिए सबसे पहले मनुश की बुद्धी का विकास होना अवश्यक होता है जब उसकी बुद्धी अच्छी रहेगी तीवर रहेगी तेज रहेगी तो उसकी जो कारिशेली रहेगी वो भी अच्छी रहेगी क्योंकि मन मत्सिस्क में जब हम अच्छी विचारों का प्रभान होता है तब माता सरस्वती की करपा होती है और जब माता सरस्वती की करपा होती है तो माता लक्षमी तो अपने आप ही उनके घर में निवास करती है और रुह मनुष्य सद मार्ग को करता हुआ अपने जीवन क जो है अग्रसर करता है पांच परवरी 2022 शनिवार के दिन बसंत पंचिमी का महापर्व है और इस दिन आप सुभा सूर्योदय के पहले उठे इसनान करे पवित्र वस्त्र धारन करे इस दिन ध्यान रखे कि माता सरस्वती को पीताम बर यने पीले वस्त्र अत्यादिक प्री है इसलिए बसंत पंचिमी के दिन पीले वस्त्र धारन करना चाहिए तथा मस्तक के उपर पीले चंदन का तिलक लगाना चाहिए और इस दिन आपको माता सरस्वती का विशेश पूजन अर्चन करना होगा वैसे तो आप प्रत्येक दिन अपने घर के देवी देवताओं का जो पूजन करते हैं वो पूजन करे भगवान सूरीदेव को जल चड़ाए तथा पूरुदिशा की तरफ एक चोकी या पटे की स्थापना करे उसके नीचे हल्दी का चोक बना देवे या रांगोली बना देवे और पीला वस्त्र उस चोकी या पटे के उपर इस्थापित करक माता सरस्वती के चित्र की स्थापना करे या फिर आपके घर में माता सरस्वती की मूर्ती हो तो उनकी भी आप स्थापना कर सकते हैं तथा कलस की स्थापना करे सर्व प्रथम भगवान गोरी गनेश का पूजन करे और उसके बाद कलस का पूजन करे और उसके प्रश्चात माता सरस्वती का पूजन करे ज्यान रखे माता सरस्वती को पीली वस्तुएं अत्याधिक प्री होती है जैसे माता सरस्वती का जब आप पूजन करें तो हल्दी या कैसर में चावल को पीला कर ले बे पीले अक्षत उनको चड़ाने पीला चंदन कैसर या चावल या पीले रंग की मिठाई माता सरस्वती को आप अरपन करेंगे, तो उनकी अपार क्रपा आपके जीवन पर सदेव बनी रहेगी, और माता सरस्वती का भरपूर आशिरवाद आपको सदेव प्राप्त होता रहेगा, प्रत्येक मनुष्य को माता सरस्वती का पूजन अवश्य करना चाहिए, और इस दिन पीले रंग की वस्तुयें माता सरस्वती को आरपन करना चाहिए, वैसे तो प्रत्येक दिन मनुष्य को माता सरस्वती का पूजन करना चाहिए, लेकिन बसंत पंचिमी के दिन माता सरस्वती का प्रागट्टी हुआ है, ब्रनतंदावन में जो होलीका उत्सव का आरंब होता है वो वसंत पंचिमी के दिन से ही होता है और निरंतर 40 और 45 दिनों तक वसंत उत्सव का अरंब वसंत पंचिमी से माना जाता है और बसंत पंचिमी के दिन माता सरस्वती के साथ में भगवान विश्णूजी का भी विशेश पूजन अर्चन किया जाता है बसंत पंचिमी के दिन माता सरस्वती को प्रसन करने के लिए अनिक प्रकार के उपाई भी किये जाते हैं और विद्या और बुद्धी की अधिश्ठात्री मता सरस्वती की प्रसनता के लिए आपको बसंत पंजमी के दिन प्रेम पुर्वक व्यभार करना चाहिए लडाई जगडा बात विबात बिलकुल नहीं करना चाहिए तथा इस दिन दाड़ी कटिंग और शेविंग भी नहीं करना चाहिए बसंत पंजमी के दिन आपको काले कपड़े बिलकुल नहीं पहनना चाहिए प्रयास करें कि इस दिन पीले कपड़े अवश्य पहने, यदि संपूर्ण पीले वस्त्र नहीं पहन सकते हैं, तो कोई भी एक कपड़ा पीला अवश्य पहने, या फिर पीले रंग का कोई भी रुमाल या कपड़ा भी अपने साथ रख सकते हैं, तथा इस दिन आपको नहीं बोलना है, क्रोध नहीं करना है, किसी भी जर्वत्मन व्यक्ती को अपने घर से खाली हात नहीं लोटाना चाहिए, पेर पोधो को काटना एवं चाटना नहीं चाहिए, वसंत पंचमी के दिन नए घर के लिए आप भूमी पूजन कर सकते हैं, ग्रह प्रवेश कर सकते हैं, या कोई भी नया या शुब कारियरी आपको संपादित करना है, तो वसंत पंचमी सर्वत्तम दिन माना जाता है, विवहा के लिए भी वसंत पंचमी अपने आप में स्वयम सिद्ध भूर्त माना गया है, वसंत पंचमी के दिन आप कोई भी नया काम या शुब काम करते हैं तो आपके जीवन में वह उनित जायक और शुफ हलाएक साबित होगा वसंत बज्चिमी के दिन माता सरस्वती की क्रपा को प्राप्त करने के लिए कैसर या पीले रंग के चावल आपको बनाना चाहिए। कैसर या भाद जिसे कहा जाता है पीले रंग के चावल बना करके माता सरस्वती को पहले भोग लगाएं और भोग लगाने के बाद में भोजन के साथ उस पीले रंग के चावल को आप स्वयम भी प्रसाथ के रूप में तो निश्चित तोर से पूरे वर्ष आपके घर में सुक्षामती सम्रद्धी बनी रहेगी और माता महालक्षमी की अपार क्रपा आपके जीवन पर निरंतर बरस्ती रहेगी क्योंकि पीले रंग का जब आप भोजन करेंगे तो आपकी बुद्धी तीवर होगी और जब आपकी बुद्धी तीवर होगी तो आपका जो है बुद्धी का अविकास होगा और आपके घर में माता महालक्षमी की अपार क्रपा निरंतर बनी रहेगी तो आप बसंत पर जिमी के दिन पीले रंग के चावल का सेवन अवश्य करें यह चावल आप दिन में भी खा सकते हैं और शाम को भी खा सकते हैं यदि आप चाहें तो संपूर भोजन भी पीले रंग का उपयोग कर सकते हैं जैसे चने की डाल से बने भोजन का उपयोग करें या फिर तुवर की डाल का भी आप उपयोग कर सकते हैं पीले रंग की खाएं पीले रंकी यदि आप खाएंगे तो माता सरस्वती अत्याधिक परम प्रसन्न होगी और जब आप माता सरस्वती को प्रसन्न कर लेंगे तो माता महलक्ष्मी तो अपने आप ही प्रसन्न हो जाएगी और आपके घर में पूरे साल जम करके पैसा बरसेगा रुपिया ब चाहते हैं नगद राशी प्रदान करना चाहते हैं वस्त्रदान अन्दान गौनान या कोई भी डान पुन्य दिया आप वसंत पंचिमी के निमित करना चाहते हैं तो आप हमारे पिट्रीम के माध्यम से गूगल पे के माध्यम से फोन पे के माध्यम से या एकाउन नंबर के मा सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्क कर लिजिए आपको और आपके पुरिये परिवार को साधर जैसी कर्ष्ट साधर धन्यवाद